Hello student, myself SHAILESH KUMAR MAURYA और आज हम अपने M.S.Chouhan के क्वेश्चन आंसर के सीरीज़ को फर्दर कंटिन्यू करते हैं। आज हम करेंगे आपके aromatic compound से लेवल वन का क्वेश्चन Q23। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लो। उसमें मैं काफ़ी इंपॉर्टेंट मटेरियल और पेपर्स पोस्ट करता रहता हूँ जिसको आप फ्री में एक्सेस कर सकते हो। वो आपके लिए क्या होगा, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा इन योर प्रिपरेशन, ठीक है। और अगर आपको अपने कोई भी क्वेश्चन में किसी भी तरह का कन्फ्यूजन होता है तो आप मेरे से इंस्टाग्राम के थ्रू भी कनेक्ट हो सकते हो, वहाँ पे भी आप मुझसे अपना डाउट पूछ सकते हो, ठीक है। मेरा इंस्टाग्राम पे आईडी है शैलेश डॉट के मौर्य नाम से, ठीक है। चलिए, ये दो इन्फॉर्मेशन थी। अब आइए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन ये पूछता है, arrange in their decreasing order of rate of electrophilic aromatic substitution. यानी ये तीन स्ट्रक्चर्स दे रखे हैं, सबसे ज़्यादा किसमें इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगा ये हमको बताना है। देखिए, एक चीज़ ये ध्यान से आप समझ लीजिए कि आपके पास अगर कोई एक रिंग है, ठीक है, ये एक रिंग है, ये एक और तरह के रिंग से क्या है, कनेक्टेड है, तो हमेशा एक जो रिंग होती है ना वो दूसरे रिंग के ऊपर प्लस एम इफेक्ट ही डालती है। यानी एक रिंग जो है वो हमेशा दूसरे रिंग के ऊपर, मतलब मैं बेंजीन के रेस्पेक्ट में बात करूँ, एक बेंजीन रिंग हमेशा दूसरे बेंजीन रिंग के ऊपर आपका क्या करती है, एक्टिवेट करने का ही काम करती है, ठीक। तो ये तो इसको एक्टिवेट ही कर रही है। इससे एक चीज़ अगर हमको इतनी भी जानकारी है तो एक चीज़ तो समझ में आ चुका है कि स्ट्रक्चर फर्स्ट में तो अकेले एक ही रिंग है, स्ट्रक्चर टू और स्ट्रक्चर थ्री में आप देख रहे हो यहाँ पे भी एक एडिशनल रिंग प्रेजेंट है और यहाँ पे भी एक एडिशनल रिंग प्रेजेंट है। तो यहाँ पे दो दो रिंग हैं, यानी ये दोनों जो टू और थ्री वाले स्ट्रक्चर है वो तो ज़्यादा एक्टिवेटेड है in comparison to structure first से। तो इसका ये मतलब तो श्योर है कि स्ट्रक्चर फर्स्ट जो है वो तो कहाँ पे आना है, मेरा लास्ट में आना है। यानी ये क्वेश्चन की पूरी जान इसी में है कि हमको ये सेलेक्ट करना पड़ेगा कि स्ट्रक्चर टू आगे आएगा या स्ट्रक्चर थ्री आगे आएगा, यही हमको सोचना है, ठीक है। इसी में इस क्वेश्चन की ब्यूटी भी छुपी हुई है। चलो अब एक बार मैं आपको स्ट्रक्चर टू को कुछ बना के समझाता हूँ। देखो ये है हमारे पास स्ट्रक्चर टू। ये तो हम समझ गए कि एक रिंग दूसरे रिंग के ऊपर क्या करती है, एक्टिवेटिंग इफेक्ट ही डालती है। लेकिन अब ज़रा से ध्यान से देखो, इस स्ट्रक्चर टू में यहाँ पे क्या है, इस तरह से कुछ हाइड्रोजन्स प्रेजेंट है, ठीक है। अब ये हाइड्रोजन्स क्या हैं, आप जैसा कि देख सकते हो एक दूसरे के आमने सामने आ रहे हैं। जब ये हाइड्रोजन आमने सामने आएंगे तो उसकी वजह से कौन सा इफेक्ट क्रिएट होगा, आप समझ सकते हो, स्टेरिक इफेक्टर क्रिएट होगा। यानी रेजोनेंस तो होगा, प्लस एम इफेक्ट होगा तो सही, लेकिन थोड़ी सी तकलीफ के साथ होगा, क्योंकि यहाँ पे क्या हो चुका है, थोड़ा सा स्टेरिक फैक्टर आ चुका है, जिसकी वजह से थोड़ी सी मॉलिक्यूल को दिक्कत तो होगी, ठीक है।
अब यहीं पे ध्यान से देखना, मैं क्या करता हूँ, इन सभी चीज़ों को, इन वाले हाइड्रोजन्स को हटाता हूँ इस तरह से, ठीक है। और यहाँ पे ध्यान से देखना, मैं क्या करता हूँ, इसको इस तरह से लाके कनेक्ट कर देता हूँ। तो अगर मैंने इसको इस तरह से कनेक्ट कर दिया तो आप पहले देख रहे थे, पहले चार हाइड्रोजन दिक्कत दे रहे थे, अब कितने हाइड्रोजन केवल दिक्कत दे रहे हैं, अब केवल दो हाइड्रोजन दिक्कत दे रहे हैं। यानी पहले से दिक्कत क्या हो चुकी है, कम। जब दिक्कत कम हो गई है तो पहले से ज़्यादा भी क्या हो जाएगा, अब प्लस एम इफेक्ट पहले से ज़्यादा अच्छा होगा। तो यानी अब मेरे को ये शायद बताने की ज़रूरत ही नहीं होगी कि सबसे अच्छा जो इफेक्ट होगा इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन वो स्ट्रक्चर थ्री में होगा, फिर स्ट्रक्चर टू में होगा और स्ट्रक्चर वन सबसे लास्ट में हो जाएगा, थ्री टू वन, ठीक है। इस वजह से क्या सा आंसर आ जाएगा, थ्री टू वन ये वाला आंसर हो जाएगा, ठीक है। और मैंने आपको पहले क्यों बताया कि वन स्ट्रक्चर लास्ट में आ जाता है, क्योंकि अगर आपको ये जेई मेन और नीट में क्वेश्चन आता है तो आपको पता है केवल यहाँ पे एक ही रिंग है तो ये लास्ट में ही आनी चाहिए। तो लास्ट में फर्स्ट वाला स्ट्रक्चर किस ऑप्शन में लास्ट में दे रखा है, एक ही ऑप्शन में लास्ट में दे रखा है, तो ये तुरंत क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा दिमाग अगर आपको एग्जाम में देना है, डायरेक्ट टिक करना है, आगे बढ़ना है, ज़्यादा उसमें सोचने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलो तो ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर करना, ठीक है। चलो क्वेश्चन ट्वेंटी फोर। अब ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे देखो एक कंपाउंड है जिसका हमको क्या दे रखा है, टू मोल्स दे रखा है, बेस का कितना दे रखा है, फोर मोल्स दे रखा है, हमको मेजर प्रोडक्ट बताना है, ठीक है। इसके लिए, इस क्वेश्चन के लिए आपको एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझना होगा, सब्सटीट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक एरोमेटिक क्या होता है, एस एन ए आर बोलते हैं, सब्सटीट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक एरोमेटिक। इसको मैं एक फ्रेश पेज पे आपको समझाता हूँ और फिर इस क्वेश्चन को फिर आप ऑटोमेटिक समझ जाओगे कैसे होगा, ठीक है। ज़रा ध्यान से इस क्वेश्चन को देखना, मतलब इस कॉन्सेप्ट को समझना। जैसे अगर मैं आपसे ये कहता हूँ कि जैसे मान लीजिए ये मेरे पास एक कंपाउंड है, ठीक, ये मेरे पास यहाँ पे मैं कह देता हूँ मेरे पास क्लोरोबेंजीन प्रेजेंट है और मेरे पास आता है ओ एच माइनस, तो ओ एच माइनस है यहाँ पे, तो ओ एच माइनस क्या करेगा, इस पॉइंट पे इस तरह से अटैक करेगा, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, ये बॉन्ड इस तरह से शिफ्ट हो जाएगा, ठीक। तो देखो यहाँ पे कंडीशन कैसी बनेगी, यहाँ पे कंडीशन कुछ इस तरह से होगी कि ये चीज़ें हो गई, यहाँ से अटैच हो गया सी एल, यहाँ से अटैच हो गया ओ एच और यहाँ पे आ चुका है निगेटिव चार्ज। अब ये क्या करेगा, निगेटिव चार्ज इस तरह से पूरा का पूरा रेजोनेंस में इन्वॉल्व होगा। चलो एक बार इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर भी हम बना लेते हैं, पूरे अच्छे से एकदम इन डेप्थ समझ लेंगे, ठीक। ये इस तरह से हो गया, यहाँ पे ये हो गया सी एल, यहाँ पे ये हो गया ओ एच, फिर एक बार और रेजोनेंस हो जाएगा, इस तरह से एक बार और रेजोनेंस करा लेते हैं। तो इसको हम क्या करते हैं, यहाँ पे नीचे एक बार बना लेते हैं, यहाँ पे ये हो गया, यहाँ पे एक लगा हुआ है ओ एच, यहाँ पे एक लगा हुआ है सी एल, और जब ये वाला रेजोनेंस हुआ ना इस तरह से, तो यहाँ पे क्या आ चुका होगा, निगेटिव चार्ज। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, इसको मैं अलग पेन से दिखाता हूँ। अब ये निगेटिव चार्ज यहाँ पे डबल बॉन्ड बनाने की कोशिश करेगा ताकि रिंग अपनी एरोमेटिसिटी गेन करे। इन सी एल और ओ एच में अच्छा लिविंग ग्रुप कौन सा, सी एल, तो ये जैसे ही अटैक करेगा ये सी एल क्या हो जाएगा, यहाँ से लीव कर जाएगा, और अगर सी एल लीव कर जाएगा तो हमारे पास अब कंपाउंड कौन सा बच जाएगा, हमारे पास कंपाउंड बच जाएगा OH। शायद आपने ये पर्टिकुलर रिएक्शन फिनॉल वाले चैप्टर में पढ़ी होगी कि क्लोरोबेंजीन को जब एक्वस NaOH के साथ में ट्रीट करते हैं तो फिनॉल में कन्वर्ट हो जाता है। तो आप देख सकते हो ये वाला प्रोसेस पूरा का पूरा हमारा यहाँ पे हो जाता है, ठीक है। तो इस तरह से अगर OH माइनस अटैक कर रहा है तो Cl आपका निकल जा रहा है। तो इसको हम क्या कहते हैं, सब्सटीट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक एरोमेटिक। अब ऐसा नाम क्यों पड़ा, न्यूक्लियोफाइल, क्योंकि देखो यहाँ पे क्या इन्वॉल्व है, OH माइनस आयन। OH माइनस आयन क्या है, निगेटिव चार्ज है, तो ये पॉजिटिव चीज़ों को अट्रैक्ट करेगा, यानी एक न्यूक्लियोफाइल है, तो न्यूक्लियोफिलिक हुआ और एरोमेटिक कंपाउंड में रहा, इसलिए इसको क्या बोल रहे हैं, सब्सटीट्यूशन न्यूक्लियोफिलिक एरोमेटिक। तो इस तरह की चीज़ें हमारे सामने हो रही हैं। अब ज़रा ध्यान से देखना, क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक बार अगर आपको ध्यान ना आ रहा हो तो ये क्वेश्चन था हमारा, ठीक है। अब देखो इसमें इस थ्योरी को कैसे अप्लाई किया जाता है। अब ज़रा ध्यान से देखना, ये है मेरे पास कंपाउंड, ठीक, यहाँ पे है एक सी एल, यहाँ पे है एक सी एल, और इसी के पैरेलल में इस तरह से सी एल और सी एल, ये हमारी चीज़ें बनी हुई हैं, ठीक है। ये कंपाउंड बना हुआ है। अगर मैं कहता हूँ कि जैसे यहाँ पे मान लीजिए आपका ओ एच माइनस आयन आता है, इस तरह से ये ओ एच माइनस आयन आता है, तो आप समझ चुके हो कि ये ओ एच माइनस आयन आएगा, अटैक करेगा, तो एक सी एल क्या कर जाएगा, इस तरह से लीव कर जाएगा, जिसकी थ्योरी आप पूरी तरह से समझ चुके हो। तो अगर एक बार अटैक होता है तो आप खुद ही देखो क्या आपके सामने होगा। मैं डायरेक्ट लिख रहा हूँ, यहाँ पे क्या आ चुका होगा ओ एच, बाकी जगह इस तरह से सी एल इस तरह से सामने सामने प्रेजेंट तो होंगे ही होंगे। तो ये मॉलिक्यूल बन जाएगा अगर एक मोल ऑफ बेस रिएक्शन करता है तो, ठीक है। लेकिन आपको देखो क्वेश्चन में कितने मोल्स ऑफ बेस दे रखा, फोर मोल्स ऑफ बेस दे रखा है, दिख रहा है आपको टोटल कितने मोल्स ऑफ बेस दे रखा, फोर मोल्स ऑफ बेस दे रखा, ठीक। अब ज़रा ध्यान से देखना, यहाँ पे इस चीज़ों को मैं हटाता हूँ। तो देखो आप यहाँ पे अगर मैं कह रहा हूँ आपसे कि दो बार मान लीजिए बेस रिएक्शन करता है, दो बार बेस रिएक्शन करता है, तो एक केस ऐसा आ जाएगा जब ये ओ एच हो जाएगा, यहाँ पे ये सी एल हो जाएगा, यहाँ पे सी एल और एक बार इस सी एल को, एक और मॉलिक्यूल है मेरे पास, टोटल मॉलिक्यूल के दो मोल्स हैं, तो इसी मॉलिक्यूल को एक बार और मैं लिखता हूँ, लेकिन थोड़ा सा उल्टे तरीके से लिख देता हूँ। देखो तो मैंने ओ एच को यहाँ लिख दिया, एक बार सी एल को यहाँ लिख दिया, एक बार सी एल को यहाँ लिख दिया और एक बार सी एल को यहाँ लिख दिया। अब आपकी क्या होगा, एक एक बार देखो दो मोल ऑफ बेस तो यूज़ हो चुके हैं, तो अब जो नेक्स्ट मोल्स ऑफ बेस होगा, जो थर्ड मोल होगा, वो क्या करेगा, यहाँ से एच को एब्स्ट्रैक्ट कर लेगा, तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, O minus. Fourth mole of base जो होगा वो क्या करेगा, इस एच को एब्स्ट्रैक्ट कर लेगा और यहाँ पे क्या बन जाएगा, ओ माइनस। अब ये ओ माइनस क्या करेगा, इस पॉइंट पे अटैक करेगा और इस सी एल को क्या कराएगा, लीव करा देगा वाया एस एन ए आर। फिर ये भी ओ माइनस क्या करेगा, इस पॉइंट पे अटैक करेगा और ये सी एल माइनस आयन को क्या करा देगा, लीव करा देगा वाया एस एन ए आर। तो आपको दिख रहा है कि ये ओ के थ्रू क्या हो जा रहा है, मॉलिक्यूल पूरा सिस्टम कनेक्ट हो जा रहा है। तो अगर आप ओवरऑल रिएक्शन कराओगे तो सर आप कुछ इस तरह देखोगे कि ये ऑक्सीजन इधर से आके इस तरह से कनेक्ट हो चुका होगा, ये ओ, यहाँ पे ये सी एल, यहाँ पे ये सी एल, फिर इधर ये सी एल और इधर ये सी एल। तो ये पूरा का पूरा ये जो मैंने सिस्टम बनाया है ये आपका क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी कंडीशन थी, ठीक।
तो मेरे को लगता है आप देख लो एक बार, इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लो, या आपको पूरा समझ में आ चुका होगा। तो अब देखो यहाँ पे अब आपको एक एक चीज़ समझ में आएगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में कि इस कंपाउंड का इसने दो मोल ही क्यों लिया, ठीक है, यहाँ पे फोर मोल्स की क्यों ज़रूरत पड़ी, क्योंकि अगर आप फोर मोल की जगह टू मोल ही लेते तो केवल दो मोल ऑफ ये कंपाउंड बन के रुक जाता। अगर आप केवल इसके जगह पे फोर मोल के जगह टू मोल लेते ना तो आपका रिएक्शन यहीं पे रुक जाता। क्या बन जाता रिएक्शन में, यहाँ पे रहता ओ एच, यहाँ पे सी एल, यहाँ पे सी एल और यहाँ पे सी एल। लेकिन फर्दर जब आपने दो मोल और बेस के ऐड किए तो यहाँ से एच एच निकला, फिर एक बार और रिएक्शन हो गई, जिसकी वजह से आपका प्रोसीजर आगे बढ़ा। ठीक है, समझ में आया? तो पूरा डिटेल दे दिया आपको इस क्वेश्चन का। चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन 25। क्वेश्चन 25 में पूछा है in which of the following compound electrophilic aromatic substitution takes place in phenyl ring on the left hand side, यानी लेफ्ट हैंड साइड वालों में कहाँ पे होगी। तो आपको पता है इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन होता ही वहाँ पे है जहाँ पे एक्टिवेटिंग वाली चीज़ें क्या होती हैं, प्रेजेंट होती हैं, जहाँ पे एक्टिवेटर्स या एक्टिवेटिंग वाले ग्रुप प्रेजेंट होते हैं। तो आप ही बताओ एक्टिवेटिंग वाले ग्रुप कहाँ पे प्रेजेंट है मॉलिक्यूल में। अब देखो ये तो है सी डबल बॉन्ड ओ, तो ये सी डबल बॉन्ड ओ है तो इस रिंग को डीएक्टिवेट कर देगा लेफ्ट साइड, तो यहाँ पे तो नहीं हो पाएगा। यहाँ पे भी है ये सी डबल बॉन्ड ओ, इस वाले रिंग को डीएक्टिवेट कर देगा, नहीं हो पाएगा। यहाँ पे है सी एच टू, ठीक है, ये है सी एच टू, तो ये क्या कर रहा है, इसको एक्टिवेट थोड़ा सा कर तो रहा ही है, लेकिन आप यहाँ पे देखो यहाँ पे है सी एच टू, लेकिन ये किससे कनेक्टेड है, सी डबल बॉन्ड ओ से कनेक्टेड है, तो ओवरऑल एक्टिवेट तो हो रहा होगा लेकिन यहाँ पे लेस हो रहा होगा ना, यहाँ पे थोड़ा सा क्या हो जाएगा, लेस हो जाएगा। लेकिन हमको तो मोस्ट सुटेबल ऑप्शन चूज़ करना होता है, तो उस हिसाब से कौन सा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन सी हमारा मोस्ट प्रोबेबली क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा पूरा का पूरा, ओह सॉरी सॉरी सॉरी, यहाँ पे मैंने एक गलती कर दी, गलती क्या कर दी, देखो देखो सॉरी, ये जो सी ऑप्शन है, ये सी ऑप्शन और ये डी ऑप्शन, ये जो है ना, अब इसमें क्या है, यहाँ पे ये कनेक्टेड है ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन कनेक्टेड है इस रिंग के साथ में, तो ये वाली रिंग क्या हो जाएगी, मोर एक्टिवेटिंग हो जाएगी। जब मोर एक्टिवेटिंग हो जाएगी तो रिएक्शन इस पर्टिकुलर पॉइंट पे हो जाएगा। लेकिन इस वाले डी वाले ऑप्शन में क्या होगा कि ये सी डबल बॉन्ड हो, जिसकी वजह से ये वाली रिंग हो जाएगी डीएक्टिवेटिंग, तो ये वाला जो इधर वाली जो फिनाइल रिंग है यही केवल एक्टिवेटिंग बच रही है, तो ओनली एंड ओनली इसी पे रिएक्शन होगा। ठीक है, तो इस तरह से कर लेना, ये मैंने थोड़ा सा गलती कर दी थी। ठीक है, फिर से एक बार देख लो, ये सी डबल बॉन्ड था तो ये खत्म हो गई रिंग, ये सी डबल बॉन्ड था तो ये रिंग खत्म हो गई, तो ऑलवेज राइट साइड ही रिएक्शन हो रहा है। इन दोनों में ये ओ है तो ये एक्टिवेटर की तरह है, तो इस वजह से इस वाली रिंग में रिएक्शन होगा। यहाँ पे ये सी डबल बॉन्ड ओ है तो ये वाली रिंग खत्म हो गई, तो ऑब्वियस ही बात है इसी रिंग में क्या होगा, रिएक्शन होना होगा, और हमें लेफ्ट साइड ही चूज़ करना था, इस वजह से डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, मेरे लिए करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपका इस तरह से क्वेश्चन आप इसको कर सकते हो। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
ये क्वेश्चन भी देखो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें हमको क्या करना है, हमें बताना है कि यहाँ पे तो हमारे पास एक बेंजीन रिंग है, तो हम कौन सा ए कंपाउंड ले लें in the presence of H two S O four यानी एसिड, कि जिससे हमारा जो रिएक्टेंट ए हो वो हमारा क्या हो जाए, बन के तैयार हो जाए। तो देखो एक तरीका तो इस क्वेश्चन को करने का बड़ा ही आसान है। अब देखो सॉल्व करना अलग चीज़ है, एग्जाम में क्वेश्चन को टिक करना अलग चीज़ है। आपको दिख रहा है यहाँ पे कुछ इस तरह से मीथाइल के चीज़ें प्रेजेंट हैं, तो आप खुद ही बताओ ये मीथाइल, अब यहाँ पे कोई भी ऐसी रिएक्शन तो हम कर नहीं रहे हैं जिससे क्या हो जाए हमारा कार्बन क्या हो जाए, प्रोड्यूस हो जाए। तो कार्बन प्रोडक्शन की तो कोई रिएक्शन है नहीं, तो जो है उसी में से रिएक्शन होगी। तो ऐसा आपको कौन सा चीज़ें दिख रही है जिसके अंदर इस तरह का सिमिलर स्ट्रक्चर दिख रहा हो, तो आप देख रहे हो ऑप्शन सी में क्या दिख रहा है आपको, ये चीज़ दिख रहा है। तो इसी वजह से कौन सा रिएक्शन करेक्ट हो जाएगा हमारा, आंसर सी तो करेक्ट हो ही जाएगा। तो यानी हमने अभी क्वेश्चन सॉल्व नहीं किया है, लेकिन उससे पहले ही हमें पता है आंसर तो हमारा सी ही आना है, ठीक है। तो ये आप एक बार छोटा सा मॉलिक्यूल के अंदर ऑब्जर्वेशन देख के अपना टिक कर सकते हो ताकि आपको दिक्कत ना हो, एग्जाम में टाइम आपका सेव हो जाए, ठीक है। अब रही बात इसको सॉल्व करने की, तो वो हम ज़रूर करते हैं। देखो एक नए पेज पे इसको समझते हैं। देखो हमें मॉलिक्यूल कैसा दे रखा है, ध्यान से देखना। हमें जो मॉलिक्यूल दे रखा है वो कुछ इस टाइप का दे रखा है, ठीक है। यहाँ पे है इस तरह से ऑक्सीजन, यहाँ पे ये चीज़ें हैं और यहाँ पे ये चीज़ें हैं, इस तरह से दो दो मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं। अब क्या होगा, अब आप खुद ही बोलो, यहाँ पे है H plus present है, ठीक। तो इस H plus को इलेक्ट्रॉन कौन देंगे, ये ऑक्सीजन भाई साहब इलेक्ट्रॉन दे देंगे। जब ऑक्सीजन इस तरह से इलेक्ट्रॉन दे देगा तो देखो आपके सामने कंडीशन कैसी बन जाएगी, ये बन जाएगी OH, यहाँ पे है इस तरह से सिस्टम और ये हो जाएगा, ठीक है, OH के ऊपर प्लस। तो अब क्या हो जाएगा, ये बॉन्ड को ऑब्वियस ही बात है ब्रेक करना पड़ेगा क्योंकि ऑक्सीजन के ऊपर आ चुका है प्लस चार्ज। तो अगर ये चीज़ ब्रेक कर जाएगी तो अगर ये चीज़ ब्रेक कर जाएगी तो ये सिस्टम इस तरह से है, यहाँ पे क्या कनेक्ट हो जाएगा इस तरह से OH, यहाँ पे इस तरह से ये चीज़ें हैं और ये क्या बन जाएगा इस तरह से कार्बोकैटायन बन जाएगा, ठीक है। अगर ये कार्बोकैटायन बन गया तो अब आप खुद ही देखो इस कार्बोकैटायन के थ्रू ये जो स्पीसीज़ है ना, तो ये एक बार बेंजीन रिंग के थ्रू क्या हो जाएगा, इस चीज़ को मैं अगर इधर ड्रॉ करूँ इस तरह से, देखो ये चीज़ें हैं, यहाँ पे ये है, इधर कनेक्टेड है ये OH, यहाँ पे दो मॉलिक्यूल और यहाँ पे है प्लस चार्ज। तो इसके थ्रू क्या हो जाएगा, यहाँ पे अटैक करके एक बार इससे ये क्या हो जाएगा, कनेक्ट हो जाएगा। ये आप कर सकते हो, इतना आप समझ चुके होंगे कि ये अटैक करेगा, फिर लास्ट में क्या हो जाएगा, एच एटम इस रिंग से लूज करेगा और रिंग एरोमेटिसिटी गेन करेगी और इस पॉइंट से कनेक्ट हो जाएगा। तो अगर आप पहली बार जब रिएक्शन कराओगे तो आप ये पाओगे कि ये तो रिंग थी, ठीक है, ये सारी चीज़ें हुई और ये रिंग आके इस पॉइंट से क्या हुआ, इस तरह से एक बार कनेक्ट हो गई, ठीक, ये मॉलिक्यूल इस तरह से कनेक्ट हो गया। अब एक बार ये प्रोसेस और हो जाएगा, फिर से H plus की प्रेजेंस में लोगे, H plus की प्रेजेंस में लोगे तो यहाँ पे कार्बोकैटायन बनेगा और यहाँ पे जब कार्बोकैटायन बनेगा तो फिर एक बार रिंग अटैक करेगी और यहाँ पे क्या हो जाएगा, दोबारा से आके ये कनेक्ट हो जाएगा। तो दो बार यही कनेक्शन आपको बैठाना है और आपका काम वहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे को नहीं लगता इसमें कोई as hard and fast rule है, बस आप ये समझ लो कि कार्बोकैटायन बनेगा फिर रिंग के ऊपर अटैक करवा के वो चीज़ कनेक्टेड हो जाएगी। ऐसा दो बार काम करवा देंगे तो हमारा ऑटोमेटिक वो स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, कनेक्ट हो जाएगा। ठीक है, तो इस हिसाब से अगर आप देखोगे तो आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, जो हमने पहले ही समझ लिया था। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन आज का, which of the following compound is slowest to react with nitrosonium ion. Nitrosonium ion सबसे स्लो तरीके से कौन सा कंपाउंड रिएक्ट करेगा? तो आपको पता है सारा खेल तो एक्टिवेटर्स और डीएक्टिवेटर्स का ही है, तो जो डीएक्टिवेटर होगा वही सबसे लीस्ट तरीके से रिएक्ट करेगा। डीएक्टिवेटर है कौन सा, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ये C double bond O present है, तो ये क्या कर देगा, रिंग को डीएक्टिवेट कर देगा, जिसकी वजह से ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, सबसे स्लोएस्ट तरीके से रिएक्ट करेगा। ठीक है, तो ये थे आपके कुछ क्वेश्चन हमारे एम एस चौहान के। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना अपने दोस्तों के साथ में, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन जरूर से जरूर प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ठीक है, सो ये था एक कंप्लीट वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया चीज़ों को। ठीक है, so that's all for today and thank you for watching.